Hello students, welcome to Genius Mentor School. Today we are going to discuss science with concept. तो साइंस विद कॉन्सेप्ट्स का मीनिंग क्या है? मीन साइंस तो आप स्कूल में ही पढ़ते हो, है ना? स्कूल में जो भी आपकी साइंस की बुक होती है, लेकिन उसके जो कॉन्सेप्ट हैं, यानी उनके अंदर कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो आपकी आम लाइफ में भी एप्लीकेबल हैं। तो वो कहाँ कहाँ एप्लीकेबल हैं उन्हें हम समझेंगे कुछ एग्जाम्पल्स के साथ और आम लाइफ के साथ क्या करेंगे हम जोड़कर चलेंगे, ठीक है। तो हमारा जो आज का टॉपिक रहेगा डिस्कशन का वो होगा न्यूटन्स लॉ। तो न्यूटन ने जो है लॉ दिए थे किसके लिए? न्यूटन्स ने ग्रेविटी से रिलेटेड भी दिया था, Newton's law of gravitation, then Newton's law of motion. Generally हम ये दो ही पढ़ते हैं, ठीक है। तो आज जो हम डिस्कस करेंगे वो होंगे Newton's law of motion. किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं हम? Newton's law of motion के बारे में, ठीक है। सो न्यूटन ने कितने नियम दिए मोशन के बारे में? उन्होंने थ्री लॉ बताए थे, फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ और थर्ड लॉ। तो फर्स्ट लॉ क्या कहता है, सेकंड लॉ क्या कहता है, थर्ड लॉ क्या कहता है, ये हम इंडिविजुअली डिस्कस करेंगे अलग-अलग वीडियोस में। तो आज हम बात कर रहे हैं फर्स्ट लॉ के। तो फर्स्ट लॉ की डेफिनेशन आप सभी को पता है, है ना। तो क्या है डेफिनेशन? Newton's first law हमें बताता है कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट या बॉडी क्या होती है, अगर रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहना पसंद करती है, और अगर मोशन में है यूनिफॉर्म मोशन में रहना पसंद करती है, ठीक है। कब तक? जब तक उस पे कोई एक्स्ट्रा फोर्स काम नहीं करता, ठीक है। तो it states that a body remains in state of rest or uniform motion in a straight line unless and until an external force acts on it. तो किसी भी बॉडी या किसी भी ऑब्जेक्ट की उस प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं? इनर्शिया, ठीक है। जो क्या करती है, उसकी पोजीशन के अंदर जो चेंज लाए, उस चेंज का जो अपोज करेगी वो क्या है, उसकी इनर्शियल प्रॉपर्टी। तो इनर्शिया जो है इसके अंदर गिवन है, ठीक है। मतलब ये किसके बारे में बता रहा है हमें? इनर्शिया के बारे में। किसका लॉ है? न्यूटन का फर्स्ट लॉ है। तो इसलिए हम न्यूटन फर्स्ट लॉ को बोलते हैं लॉ ऑफ इनर्शिया। क्या बोलते हैं? Law of inertia. अब जो है बॉडी रेस्ट पे भी हो सकती है, मोशन में भी हो सकते हैं, तो इसीलिए इनर्शिया को हम दो में डिवाइड कर लेते हैं, inertia of rest and inertia of motion. Clear है? तो आज हम देखेंगे कि हम आम लाइफ में कहां-कहां इसे अप्लाई करते हैं न्यूटन के फर्स्ट लॉ को। So examples of Newton first law of motion. पहला आपका एग्जाम्पल है brakes applied by a bus driver abruptly. कि अब्रप्ट का मतलब होता है सडन ब्रेक जो अप्लाई किए जाते हैं, ठीक है, सडनली। तो क्या होगा, जब भी ड्राइवर सडनली ब्रेक अप्लाई करेगा तो कुछ पैसेंजर क्या करते हैं, गिर जाते हैं आगे की तरफ। क्यों? ऐसा आपके साथ भी होता है, जैसे आप स्कूटी चला रहे हो, ठीक है, या बाइक चला रहे हो, तो उसमें क्या होता है, सामने से कुछ आ जाता है और आपको सडन ब्रेक लेने पड़ता है तो आप आगे की तरफ गिरते हो। ऐसा क्यों है? क्योंकि हमारी बॉडी जो है क्या है, हम स्कूटी पे हैं, स्कूटी मोशन में, तो हमारी बॉडी भी उसके साथ मोशन में है, ठीक है, जो उससे टच है। लेकिन जो अपर बॉडी है वो क्या है, एकदम अब आपने ब्रेक अप्लाई किए तो जो बॉडी टच है स्कूटी के साथ वो एकदम उसके साथ रेस्ट पे आई, लेकिन जो अपर बॉडी है वो अभी भी क्या है, मोशन में है, ठीक है, वो एकदम से स्टेट चेंज नहीं कर पाती, तो इसीलिए क्या होता है, हम आगे की तरफ गिरते हैं। क्लियर है ये? तो सेम वे में an object placed on a plane surface. Next example क्या है कि जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को प्लेन सरफेस पे रखते हैं तो उसके शेप, साइज, ठीक है, या उसकी पोजीशन में कोई चेंज नहीं आता। कब तक? जब तक हम उस पर कोई एक्स्ट्रा फोर्स अप्लाई नहीं करते। जैसे कि देखो ये बुक्स रखी हुई थी बुक शेल्फ के अंदर, जब तक इन्होंने यहाँ से पिक नहीं किया तो ये वहीं थी, ठीक है, तो यानी उसकी शेप में, उसकी साइज में, उसकी पोजीशन में कोई चेंज नहीं आएगा जब तक उस पर कोई एक्स्ट्रा फोर्स काम नहीं करता, ठीक है। सेम जो मैराथनर है, ठीक है, मैराथन आपने देखा होगा जो रेस होती है, तो उसमें मान लो आपको सोलह सौ मीटर कवर करना है, अब उस 1600 मीटर मतलब इतनी देर से आप क्या थे, मतलब आठ मिनट या छह मिनट से कंटिन्यू आप क्या थे, मोशन में थे, तो फिनिश लाइन पे पहुँचते ही क्या होता, अगर आप एकदम से रुक जाते हो तो गिर जाएगी। क्यों? क्योंकि आपकी बॉडी क्या थी, कंटिन्यू मोशन में थी, और एकदम से आप जाओगे तो एकदम से वो अपनी उस रेस्ट की पोजीशन में नहीं आ सकती, ठीक है। तो इसलिए क्या है, marathoner running beyond finish line, इसीलिए मैराथनर क्या करते हैं, इस फिनिश लाइन से आगे भी रन करते रहे। देखो जो एकदम से रुक जाएँगे वो गिर जाएँगे, तो कुछ देर तक फिर भी वो अपने मोशन को थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके कम कर, जैसे आप स्कूटी पे रन कर रहे हो और धीरे धीरे ब्रेक अप्लाई करते हो, ठीक है, ताकि आपको कोई झटका ना लगे। क्लियर है? Same a ball running on the ground, जो बॉल है ग्राउंड पे क्या करती रहेगी, रन करती रहेगी जब तक उस पे कोई एक्स्ट्रा फोर्स अप्लाई नहीं होता, मतलब जब तक हम इसे रोकते नहीं है तो क्या होगी, कंटिन्यू मूव करती रहेगी। जैसे ही हम इसे स्टॉप करेंगे स्टॉप हो जाएगी, ठीक है। Then an object thrown in outer space, जब भी हम ऑब्जेक्ट को आउटर स्पेस में करते हैं तो क्या करता है, कंटिन्यू मोशन में रहता है। क्यों? वहाँ पे आउटर स्पेस में क्या है, ना तो एयर है ना ही इन्वायरमेंट है, एयर नहीं है तो इन्वायरमेंट भी नहीं है, मतलब एटमॉस्फेयर नहीं है, ठीक है, और ना ही वहाँ पे ग्रेविटी काम कर रही है। तो जब ये यानी इसके मोशन को रजिस्ट करने वाला कोई भी नहीं है, तो इसलिए क्या होगी, जो बॉडी है वो कंटिन्यू मूव करती रहेगी। समझ आ रहा है?
Same washing machine dryer, washing machine में कपड़े कैसे सुखाए जाते हैं? जो ड्रायर है वो क्या करेगा, वो जब रोटेट करेगा तो क्लोथ्स क्या कर रहे हैं, उसके साथ रोटेट करेंगे, लेकिन जो क्लोथ्स के अंदर वाटर के मॉलिक्यूल हैं वो रेस्ट पे हैं। तो क्या होगा, अब वो सारे के सारे एक जगह इकट्ठे होते चले जाएँगे, ठीक है, आपके कपड़े रोटेट करते रहेंगे, वाटर के मॉलिक्यूल नीचे चलते जाते जाएँगे और उसके साथ ही वो बाहर आ जाते हैं। समझ आया? और आपके कपड़े सूख जाते हैं। क्लियर? सेम डस्टिंग या कारपेट, जब भी आप कारपेट की क्या करते हैं, डस्टिंग रिमूव करते हैं तो क्या करोगे, उसको बीट करोगे, है ना। तो पहले आपने उसे हैंग किया और फिर जब बीट करना शुरू किया तो क्या होगा, आपका कारपेट आ जाता है मोशन में। कारपेट जब मोशन में आएगा तो वापस क्या होगा, कुछ सेकंड का जो ब्रेक आता है, है ना, तो कारपेट रेस्ट पे आएगा। तो जब कारपेट मोशन में था तो उस टाइम जो मॉलिक्यूल थे डस्ट के वो क्या थे, वो रेस्ट पे वहीं थे। जब वापस जब कारपेट रेस्ट पे आता है तो क्या होता है, ग्रेविटी की वजह से वो नीचे गिर जाते हैं। समझ आया? तो इस तरीके से आप डस्ट को रिमूव कर पाते हो। नेक्स्ट है शेकिंग अ ट्री। तो जब आप पेड़ को हिलाते हो, है ना, तो जो उसकी ब्रांचेज हैं वो मोशन में आ जाते हैं, लेकिन पत्तियाँ अभी भी रेस्ट पे रहती हैं। जब वापस ब्रांचेज रेस्ट पे आती हैं तो पत्तियाँ क्या होती है, उससे अलग हो जाती हैं। ठीक है, तो इन सभी में क्या काम कर रहा है, लॉ ऑफ इनर्शिया, या कह सकते हैं आप न्यूटन का first law. So the jerk when a vehicle starts, जब भी आप व्हीकल को शुरू करते हो तो क्या होता है, देखो ऐसा आपके साथ भी होता है, कभी-कभी आप ऑटो से जाते हो तो ऑटो आगे से उठ जाती है, या जब बाइक पे ज्यादा हो जाते हैं तो आगे से उठना शुरू हो जाते हैं। कोई भी व्हीकल हुआ, जब पीछे अगर लोड ज्यादा होगा तो उठ जाएगी, है ना। लेकिन झटका कब लगता है, जब आप एकदम से शुरू करते हो, ठीक है। तो बॉडी जब रेस्ट पे थी एकदम से मोशन में आई है तो अपर बॉडी क्या होगी, वो एकदम से कहाँ जाएगी, पीछे की तरफ जाएगी, ठीक है, क्योंकि एकदम से वो अपनी पोजीशन को चेंज नहीं कर पाती। समझ आया? इसलिए जब भी हम व्हीकल को शुरू करते हैं तो जब कहाँ लगता है, बिहाइंड, और जब भी आप ब्रेक अप्लाई करते हो रोकने के लिए ऑलरेडी मोशन है तो हम कहाँ गिरते हैं, आगे की तरफ। क्लियर है? Athlete taking a short run before long and high jump. आपने देखा है जो एथलीट्स हैं वो क्या करते हैं, हाई जंप या लॉन्ग जंप से पहले थोड़ा सा मूव करके आते हैं, रन करके आते हैं, ताकि क्या हो, पहले वो रेस्ट में थे, ताकि उनकी बॉडी अपने आप को थोड़ा सा क्या कर पाए, अपनी पोजीशन को चेंज करने के लायक हो जाए। ठीक है, तो ये सारा किसके बारे में है, लॉ ऑफ इनर्शिया के बारे में। तो ये कुछ एग्जाम्पल थे न्यूटन फर्स्ट लॉ के जो हमारी आम जिंदगी से जुड़े हैं। ऐसे ही कुछ एग्जाम्पल्स आप भी कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। सो, ये था हमारा न्यूटन का फर्स्ट लॉ। सेकंड लॉ के साथ हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू। और हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Have a nice day.